हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में। मैंने एक वीडियो ऑलरेडी Yes Bank पर पोस्ट की हुई है जिसपे स्पेसिफिकली जो रीज़न है वो मैंने आपको बताया है आज के दिन के उछाल का। इस वीडियो में ओवरऑल इसके कारोबार के बारे में बात करेंगे। आज के दिन के ट्रेडिंग सेशन में एक ऐसी चीज़ हुई है जो कि आज तक कभी भी नहीं हुई, वो क्या है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और उसका इम्पैक्ट आने वाले ट्रेडिंग सेशन पे कैसा पड़ने वाला है और यहाँ से जो Yes Bank के इन्वेस्टर्स हैं वो क्या कुछ अब उम्मीदें लेके चल सकते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और एग्जैक्टली रीजंस जो है वो मैंने लास्ट वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है, वो भी आप इस वीडियो के बाद जाके देख लेना, सारा कुछ आपको समझ में आ जाएगा आज के दिन का सिनेरियो। तो वीडियो आपको अच्छी लगे लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज के दिन का अगर हम यहाँ पे शेयर मार्केट का हाल देखें तो आज गिरावट का माहौल देखने को मिला, यानी कि अगर आप देखोगे तो सेंसेक्स में करीबन 390 पॉइंट्स की गिरावट, निफ्टी 50 में 112 पॉइंट्स, निफ्टी बैंक करीबन 36 पॉइंट का पॉजिटिव मूवमेंट देते हुए नजर आया। वहीं निफ्टी मिड कैप में 129 पॉइंट्स की गिरावट थी। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो और ज़्यादा गिरावट थी, लेकिन आ, क्लोजिंग के टाइम पे थोड़ी बहुत रिकवरी आपको यहाँ पे देखने को मिल गई। तो वहीं अगर हम देखें क्यूमिन्स, मारिको, गोदरेज कंज्यूमर और नेस्ले जैसे स्टॉक आज के दिन के टॉप गेनर में शामिल होते हुए नजर आए, करीबन 2% से लेकर 3.5% की तेजी दिखाने के बाद। वहीं H C L Tech, Intellect Design, Birla Soft, M N M Financials 4% से लेकर 7% तक की गिरावट के साथ आज के दिन के टॉप लूजर की लिस्ट में शामिल होते हुए नजर आए। तो ये रहा आज के दिन का ओवरऑल शेयर मार्केट का हालचाल। अब बात करते हैं यहाँ पे Yes Bank का हालचाल आज के दिन कैसा रहा है। तो आज Yes Bank में भयंकर उछाल देखने को मिला, करीबन जो क्लोजिंग हुई है वो 12% के आसपास हुई है, यानी कि उन्नीस रुपये पिचासी पैसे की क्लोजिंग आज के दिन Yes Bank देते हुए नजर आया है। और जब मैंने जो प्रीवियस वीडियो बनाई है उस टाइम पे जो वैल्यू थी वो बीस रुपये बीस पैसे के आसपास चल रही थी, तब मैंने एग्जैक्टली रीजंस आ गए थे वो मैंने बताए थे। लेकिन जब क्लोजिंग हुई है तो 11% से ज़्यादा यानी कि करीबन 12-12% के आसपास नज़र आ रही है।
अब जिन भी लोगों को ये डाउट था कि yes bank में मूवमेंट नहीं आता है, तो मैं ऑलरेडी इतने दिनों से आपको बोल रहा था कि न्यूज़ बहुत सारी आ चुकी हैं, इम्पैक्ट भी आपको देखने को मिलेगा और जिस अकॉर्डिंग वॉल्यूम आ रहा है तो चीज़ें आपको थोड़ा बहुत टाइम जरूर ले सकती है, लेकिन मूवमेंट जरूर आएगा। और बीस रुपए का जो टारगेट है वो डेफिनेटली अचीव हो जाएगा और बीस रुपए का टारगेट आज के दिन यहाँ पे अचीव होते हुए नजर आया। पिछले एक महीने के बारे में बात करें, 20 परसेंट से ज़्यादा का आपको यहाँ पे रिटर्न्स देखने को मिल रहा है, यानी कि करीबन एक महीने में अपने शेयर होल्डर को 20 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स बना के दिए हैं। वहीं पिछले छः महीने में तिरपन परसेंट, फिफ्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। तो आप समझ पा रहे हो कि जिन भी लोगों को ये डाउट है कि yes bank में मूवमेंट ही नहीं होता है, तो उनको आप ये प्रोफाइल दिखाओगे तो शायद उनकी गलतफहमी जो है वो दूर हो जाए। अब मैं आपको एनएसई पर लेके चलता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे सत्रह रुपये सत्तर पैसे पर ओपन हुआ था, बीस रुपये पचास पैसे का हाई बनाया और ये ऑल टाइम यानी कि फिफ्टी टू वीक हाई बन गया है। वहीं अगर हम बात करें सत्रह रुपये पैंसठ पैसे का लो है। अब आप यहाँ पे एक चीज़ देख पा रहे होगे कि बाइंग साइड पे ऑर्डर्स देखने को मिल रहे हैं, इवन दो ऑर्डर्स उतने ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे तो बाइंग साइड पे ऑर्डर्स हैं। अब जैसे कि स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आज कुछ ऐसा हुआ है जो कि बहुत ही कम देखने को मिलता है, तो वॉल्यूम आप यहाँ पे देखो इतना ज़्यादा आया है yes bank के अंदर, उसी वजह से ये जो तेज़ी है वो आज देखने को मिली है। मतलब जो रीजंस हैं उनमें से एक रीज़न तो ये बनता है। आप इसको अगर आप गिनते भी हो तो ये बन जाएगा करीबन करीबन 123 करोड़ नवासी लाख छियानवे हज़ार छः सौ, यानी कि अरबों में आज वॉल्यूम पहुंचा है जो कि करोड़ों तक रहता था। और यही सबसे बड़ा रीज़न बन जाता है आज के दिन के मूवमेंट का। अब इतने अरबों में जब वॉल्यूम आया तो उसमें भी 25 परसेंट यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल गई। तो यानी कि समझ के अगर जैसे किसी को लग रहा हो कि डिलीवरी परसेंटेज कम है तो आप यहाँ पे पहले वॉल्यूम कंपेयर करो, जहाँ पे आपको 12 करोड़, 20 करोड़, 25 करोड़ तक वॉल्यूम देखने को मिलता था, आज 123 करोड़ का वॉल्यूम है। तो ये चीज़ें आपको समझ के चलनी पड़ेगी। अब मैंने आपको पिछली वीडियो में रीजंस आपको बताए थे, लेकिन मैंने लास्ट में बोला था कि एक जो न्यूज़ है वो अभी भी रह जाती है और वो जो न्यूज़ है वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा, ऐसा मैंने आपको बताया था। तो सबसे पहले उसी न्यूज़ को यहाँ पे कवर कर लेते हैं। अब सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देखोगे तो yes bank की जेसी फ्लावर के साथ जो डील हुई है उसमें अभी बहुत सारी कंट्रोवर्सीज क्रिएट हो गई हैं। आप सभी को पता है, मैंने अपनी वीडियो में भी आपको बताया हुआ है, सो that आपके साथ कोई भी यहाँ पे धोखे जैसा सिनेरियो ना रहे।
तो उसी डील से रिलेटेड एक बड़ी खबर निकल के आ रही है कि जो yes bank की डील हुई है जेसी फ्लावर के साथ, उनको, उनके लिए अगर आप देखोगे तो जो दिल्ली हाई कोर्ट है उसमें पिटीशन फाइल कर दी गई है और बताया गया है कि yes bank के पास एक भी रुपया नहीं बचेगा इन रिकवरी से जो यहाँ पे प्रॉपर स्ट्रक्चर बनाया गया है। अब अगर आप देखोगे तो बेसिकली क्या है, जो रिकवरीज होगी उसके पास जो पर ईयर का जो कमीशन है वो yes bank देगी जेसी फ्लावर को, और जितनी ज़्यादा लेट रिकवरी उतने ज़्यादा यहाँ पे कमीशन होता चला जाएगा। उसी से रिलेटेड अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक पिटीशन फाइल करी गई है मुद्राक्ष इन्वेस्ट फिन करके, एक रजिस्टर्ड एनबीएफसी है। इन्होंने यहाँ पे yes bank के खिलाफ जो मैटर है वो लेके गए हैं हाई कोर्ट में और बोला है कि जिस अकॉर्डिंग चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं और जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे जो डिस्क्लोज नहीं की गई हैं उससे ये लगता है कि जो yes bank है उसके पास कोई भी मनी नहीं रहने वाला है और जिस अकॉर्डिंग यहाँ पे हायर अमाउंट के चार्जेस पे करे जा रहे हैं, हायर अमाउंट के कमीशंस पे करे जा रहे हैं, उससे अगर आप देखोगे तो चीज़ें yes bank के लिए ख़राब हो जाएंगी आने वाले टाइम में, और इसका सबसे बड़ा जो डीमेरिट है वो शेयर होल्डर्स के लिए होने वाला है। तो मैंने इस न्यूज़ को आपको बहुत ज़्यादा समराइज़ करके बता दिया है, बाकी आप यहाँ पे वीडियो को पॉज करके पूरी तरीके से पढ़ भी सकते हो। बाकी जो एग्जैक्टली रीजंस हैं कि आज के दिन इतना बड़ा उछाल क्यों आया है, वो लास्ट वीडियो मैंने अपलोड की हुई है, उसकी लिंक भी मैं प्रोवाइड करा दूंगा, वो आप जाके देख लो, आपको सारी चीज़ें एग्जैक्टली समझ में आ जाएगी। बाकी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।